Hello friends, welcome to Today's Creation. आज मैं बनाने जा रही हूँ एक दाल जिसमें मैंने पांच दालों का यूज़ किया है। तो बनाने की शुरुआत करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है उड़द दाल, जो मैंने दो टेबल स्पून लिया है। आप स्किन वाली भी ले सकते हो। तूर दाल ली है मैंने दो टेबल स्पून। मैंने ऑरेंज कलर की मसूर की दाल ली है, ये भी मैंने दो टेबल स्पून लिया है। मूंग दाल ली है मैंने स्किन वाली दो टेबल स्पून, एक टेबल स्पून चना दाल ली है मैंने। और इन सबको बस ये सारी दालों को मिक्स करके इसे अच्छी तरह से धो के भिगो लेना है। और अब मैंने लिया है दो टमाटर जिसे मैंने फाइनली चॉप किया है। एक बड़ा प्याज लिया है मैंने जिसे फाइनली चॉप कर लिया है। एक टुकड़ा अदरक का और आठ दस लहसुन की पंखुड़ियाँ, जिसे अदरक और लहसुन को मैं अच्छे से पीस कर इसका पेस्ट बना लूँगी। और ये दालें अच्छी तरह से मिक्स करके बस इसे साफ़ धो लेना है। दो से तीन पानी में इसे धो लूँगी ताकि इसमें की जो गंदगी है वो निकल जाए। और इसे साफ़ पानी में भिगो कर रखना है हाफ एन आवर के लिए। देखिए एकदम साफ़ पानी में मैं भिगो रही हूँ इसे। अब मैं तड़के की शुरुआत करती हूँ, जिसके लिए मैं लूँगी एक कुकर और इसमें मैं डालूँगी वन टेबल स्पून ऑयल। ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा और इसमें मैं डालूँगी दो सूखी हुई लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता जिसे थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी। अब इसमें डाला है मैंने ginger garlic paste. Ginger garlic paste को तब तक भूनूंगी जब तक कि इसका रॉ फ्लेवर चला ना जाए। गोल्डन कलर का हो चुका है जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब इसमें डाल रही हूँ प्याज जो फाइनली चॉप किया, एक बड़ा प्याज है जिसे मैं थोड़ा सा भून लूँगी एक आध मिनट के लिए। और अब इसमें डालूँगी मैं सूखे मसाले। सूखे मसालों में मैंने लिया है लाल मिर्च पाउडर, हल्दी और जीरा पाउडर। इसे बस पाँच दस सेकंड के लिए भून लेना है। और इसमें डालूँगी अब मैं टमाटर जो फाइनली चॉप किए दो टोमेटो है। इसमें डाल रही हूँ नमक वन टीस्पून अपने टेस्ट के हिसाब से। इसे अच्छे से मिक्स कर कर टमाटर को तब तक पकाना है जब तक कि टमाटर अच्छी तरह से पानी ना छोड़ दे। देखिए टमाटर पानी छोड़ चुके हैं। एक से दो मिनट में टोमेटो पानी छोड़ने लगेंगे। अब इसमें मैं डालूंगी भीगी हुई दाल। ये बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है लंच या डिनर के लिए। आप इसे चावल या रोटी के साथ सर्व कर सकते हो। तड़का एकदम रेडी है। अब मैं इसमें डा-, डाल दूंगी हमारी भीगी हुई दाल। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। करीब दो ग्लास पानी मैं डाल रही हूँ। कंसिस्टेंसी जितनी गाढ़ी और पतली चाहिए उस हिसाब से पानी डालना है।
इसमें मैं डाल रही हूँ कटा हुआ धनिया पत्ता और इसे थोड़ा सा मिक्स कर कर बस कुकर की विसल लगा दूँगी। तीन से चार विसल होने दूँगी मैं इसकी। देखिए, कुकर की तीन चार विसल हो चुकी है, मैं खोल कर दिखा देती हूँ। दाल एकदम अच्छे से रेडी है और इसी कंसिस्टेंसी की मुझे चाहिए। अगर पतली हो रही है तो वापस से थोड़ा सा कुक कर लेना है और इसे धनिया पत्ता डालकर मैं सर्व कर लूँगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आ रही है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.